रिलैक्स दूंगा, औरों में कहा दम था कभी अपडेट दूंगा मैं, don't worry. But अभी क्या है ना यार, क्या है मालूम है, मैं एक सिंपल बात बोलता हूँ मैं कभी भी कि अगर आप कोई भी दूसरे Film का उसी एक्टर का अगर अपडेट दे देते हो ना, शैतान का फिर भी ठीक है, वो पहले रिलीज़ थी, मैदान बाद में रिलीज़ हुई, तो जो रिलीज़ हुई जो Film है ना उसका हाइप कम हो जाता है, ऐसा मैं मानता हूँ। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मैदान इससे हिट हो जाएगी, प्रैक्टिकल बात करते हैं हम, मैदान का हिट होना नामुमकिन है। I think मैं सिर्फ ये होप कर रहा हूँ कि उसको फ्लॉप का टैग मिला, मिलने के चांसेस है, डिज़ास्टर का ना मिले। मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, हालत बहुत बुरी है और मैं मैदान की जो हालत है उसका जिम्मेदार है बोनी कपूर। तो वो एक होप कर रहा हूँ मैं कि वो अच्छा जाए, क्योंकि आज का अगर हाइप और आज का COLLECTION देखने के बाद अजय सर के फैंस तो कुछ अब एक्सपेक्ट भी नहीं करेंगे, सिंपल बात है। <clears throat> Thanks to Boney Kapoor भाई, बहुत बुरी ये लेगा भाई अजय देवगन के फैंस इस पे, it's like कि इतना बुरा आदमी, क्या बोलूँ मैं, छोड़ो। और हाँ, बड़े मियाँ छोटे मियाँ का भी हाल बहुत बुरा है, पर अभी हम मैदान वाली बात कर रहे हैं यहाँ पे कि अभी तक तो सिर्फ पूरे दिन में साठ लाख को क्रॉस कर चुकी है Film. अब बचे हैं सिर्फ आठ आवर्स लगभग आज के दिन के। मे बी यार आज ही एक करोड़ के नीचे ना रहे, यही होप करते हैं हम, क्योंकि मैंने पहले भी बोला था आपको ये शायद एक करोड़ के नीचे जल्दी भी आ सकती है। आज अगर ऐसा हो जाता है ना गलती से भी, मैं एक करोड़ PREDICTION फिर भी पकड़ रहा हूँ, सवा करोड़ मैं सोच रहा था, लेकिन एट प्रेजेंट का हाल देख के मुझे लग नहीं रहा है, एक करोड़ मान के जा रहा हूँ। कुछ अर्ली ट्रेड्स ने तो एक करोड़ से नीचे बोल दिया आज, तो मैं अभी भी होपफुल हूँ कि इवनिंग के थोड़े बहुत शोज को लोग जाए। कल श्री राम नवमी का हॉलीडे भी है, तो शायद कुछ जगह पे कल थोड़ा सा स्क्रीन, मतलब स्क्रीन नहीं पर थोड़ा शायद आए COLLECTION, पर यार एक्चुअली लोग बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं कल के दिन, वो बहुत इंपॉर्टेंट दिन है। सो I don't think कि COLLECTION में कुछ इजाफा, I hope कि मैंने करेक्ट वर्ड लिया, कोई प्रॉफिट दिखने को मिलेगा। एनीवेज मान के चलते हैं कि एक करोड़ हो जाएगा और इसी के साथ Movie जाएगी साढ़े चौबीस करोड़ पे छः दिनों में। इसका बजट भले नौ नाइन्टी बोलो, हंड्रेड बोलो या वन फिफ्टी करोड़ बोलो, मेरे पास तो वन फिफ्टी का ही अपडेट है, पर आप लोगों के अनुसार अगर नाइन्टी करोड़ भी बजट है फिर भी भाई मैं सच बोलूँ, Runway thirty four was better as compare to Maidaan COLLECTION के मामले में। वो भी नहीं चली थी, उसका बजट था सेवेंटी फाइव करोड़, उसने वर्ल्ड वाइड कमाया था फिफ्टी थ्री करोड़। और ये Movie का बजट आप लोग बोलते हो नाइन्टी करोड़ है, मैं बोलता हूँ वन फिफ्टी करोड़ है, फिर भी चलो नाइन्टी भी मान के चलो तो भी ये छः दिन में साढ़े चौबीस करोड़ पे है यार। ये नेट COLLECTION में ये पैंतीस छत्तीस ही लग रही है मुझे तो, चालीस शायद।
चालीस बहुत हो जाएगा यार, चालीस बोल रहा हूँ मैं, शायद कम होगा उसका। और वर्ल्ड वाइड पचपन, साठ, हम पैंसठ, सत्तर भी नहीं बोल पा रहे अब। आज का हालत देखने के बाद तो पचपन, साठ फिनिश है भाई। हाँ रनवे थर्टी फोर को शायद वर्ल्ड वाइड में क्रॉस कर ले, फिफ्टी थ्री था उसका शायद, ये पचपन, साठ कर दे। पर आप तो बोल रहे हो ना नाइन्टी करोड़ की Film, मैं तो बोल रहा हूँ वन फिफ्टी करोड़ की है। उसके अकॉर्डिंग भी वर्ल्ड वाइड में भी यार ये नहीं पहुँच रही है नाइन्टी तक, वो तो दूर की बात है, नाइन्टी छोड़ो यार, सत्तर तक नहीं पहुँच रही है। आ, मैं एक ही बात कहूँगा, अजय सर ने अपना आ, उनकी कोई गलती नहीं है एक्चुअली, ये Film बाहर बार बार पोस्टपोन कर दी गई थी। और मैं यही कहूँगा कि बोनी कपूर से दूर रहे भाई बस। अजय सर ने, अब मैं क्लियर बोल रहा हूँ, मैं तो चाहता है सिंघम अगेन से भी उस अर्जुन कपूर को उठा के फेंक दे, लेकिन वो अर्जुन कपूर के मामले में अजय सर ऐसा नहीं करेंगे, वो अच्छे हैं, दिल, दिल के अच्छे हैं, भोले भी है, तो वो नहीं उसको निकालेंगे, लेकिन उसकी वो डिज़र्व नहीं करता यार इतनी अच्छी Film में काम करना है। आई I mean mean, क्या किया है तुमने यार मैदान के साथ, क्या बोले? एक अच्छी Film यार, एक बेहतरीन कंटेंट वाली एक Film. अरे तुम मई मंथ तक रुक जाते ना यार, शैतान को थोड़ा कमाने भी देते ना अभी यार। शैतान के स्क्रीन्स भी मैदान की वजह से कम हुए थे, ये बोनी कपूर ने शैतान को भी रोक दिया। वो तो ऑलरेडी ब्लॉकबस्टर भी है, लेकिन वो 160 क्या 100 200 करोड़ भी नेट COLLECTION कर सकती थी, स्क्रीन से निकाल दिए उसके यार, कुछ जगह पे ही है बस अब। तो उसने दोनों भी फिल्म्स को, मतलब हाँ वो तो ऑलरेडी ब्लॉकबस्टर हो गई है, लेकिन वो भी 200 करोड़ जा सकती थी नेट में बोल रहा हूँ मैं। इसने तो यार क्या ही बदला के लिया, इसने सच में अक्षय से बदला लिया या अजय से लिया, मुझे तो डाउट है क्लैश करके। ख्याल रखो यार।